नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं पढ़ाऊंगा आपको लघु पाराशरी का आठवां श्लोक। जैसे कि मैंने लघु पाराशरी के बारे में आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है और इसके श्लोक अगर आपने याद कर लिए तो आप एक बहुत अच्छे ज्योतिष बनेंगे, इसमें कोई दो राय की बात ही नहीं। बृहत पाराशर होरा शास्त्र जो ऋषि पाराशर द्वारा रचित है उसका सार है ये, उसका छोटा सा सार है। तो सेवन श्लोक, सात श्लोक हम लोग कर चुके हैं, आठवें श्लोक से हमारा स्टार्ट होना था। तो आज मैं आपको आठवें श्लोक के बारे में बताता हूं कि आठवां श्लोक इसमें क्या कहता है। तो आठवां श्लोक कहता है, इसका इन्होंने श्लोक दिया है इसके अंदर, वो कहते हैं कि लग्नाद व्यय द्वितीयेशो, लग्नाद व्यय द्वितीयेशो परेशाम सहाचार्यत स्थानांतरानुगुण्येन भवते फलदायको। इसका मतलब होता है लगन से व्यय भाव का स्वामी और द्वितीय भाव का स्वामी, व्यय द्वितीयेशो, लग्नाद लगन से, यानी लगन से व्यय भाव का स्वामी और द्वितीय भाव का स्वामी हमेशा जिस ग्रह के साथ है उस ग्रह के अनुसार रिजल्ट देते हैं या अपने दूसरे स्थान के अनुसार जहां उनकी दूसरी राशि है उसके अनुसार फल देते हैं। तो ये श्लोक है लघु पाराशरी में आठवां श्लोक। श्लोक में जैसे मैंने आपको बता दिया, अब इसका हम लोग पढ़ते हैं कि ऐसा कैसे पॉसिबल है, क्योंकि इस श्लोक को पढ़ने के बाद आपके मन में क्वेश्चन आएंगे कि सपोज करो किसी और कोई ग्रह साथ ही ना हो उनके, या किसी ग्रह की सिर्फ एक ही राशि हो, तब क्या होगा, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा तो केवल एक राशि के स्वामी होते हैं, तो उसमें क्या होगा। इस तरह के प्रश्न आपके इसमें मस्तिष्क में आएंगे जिनका निवारण यहाँ पर बहुत जरूरी है और मैं वही चीज की आपको व्याख्या कर रहा हूं। तो जो श्लोक है उसमें हमने बताया कि ये सेकंड भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी के बारे में है, और ये इनकी अपनी कोई इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं होती। दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी का अपना कोई रिजल्ट नहीं होता, ये स्टेटसलेस कहलाते हैं, तटस्थ कहलाते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि ये स्टेटसलेस कहलाते हैं, इनका अपना कोई रिजल्ट नहीं होता। इनकी शुभता या इनकी अशुभता डिपेंड करती है और फैक्टर्स के ऊपर। किस फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है? इनका अपना कोई रिजल्ट नहीं है दूसरे भाव के स्वामी का और बारहवें भाव के स्वामी का। हर भाव के स्वामी का एक अपना रिजल्ट है, लेकिन दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी जो होते हैं उनका रिजल्ट देने का तरीका अलग है। कैसे तरीका दे, कैसे रिजल्ट देते हैं वो? जिस प्लेनेट के साथ होते हैं उसके हिसाब से उनकी शुभता या अशुभता होती है। हो सकता है दूसरे भाव का स्वामी बुध के साथ बैठा हो, हो सकता है दूसरे भाव का स्वामी बृहस्पति के साथ बैठा हो, तो उनके अनुसार उनकी शुभता या अशुभता होती है। या दूसरी चीज ये कि कौन सा भाव में उनकी दूसरी राशि है। दूसरे भाव का स्वामी का ये देखिए कि दूसरी राशि किस भाव में गई है उनकी। सूर्य चंद्रमा को छोड़ दीजिए फिलहाल, अभी सूर्य चंद्रमा के लिए आगे व्याख्या की गई है। तो यही कहा गया है कि दूसरे भाव का स्वामी पहली बात तो ये किस ग्रह के साथ बैठा है, दूसरा ये कि दूसरे भाव के स्वामी की दूसरी राशि जो है वो किस भाव में है, उसके हिसाब से शुभता या अशुभता होती है। कैसे? तो हमारा संक्षेप में यही अर्थ निकला कि दूसरे भाव का स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी का शुभ या अशुभ परिणाम होना अन्य ग्रहों के साथ उनके संबंध के अलावा उनकी दूसरी राशि पे भी निर्भर करता है कि इनकी दूसरी राशि किस भाव में है। तो ये दो चीज फैक्टर लेके आपको चलने होंगे, तब आप बता पाएंगे कि दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी आपकी कुंडली के लिए शुभ है या अशुभ है, या शुभ रिजल्ट देगा या अशुभ रिजल्ट देगा। आगे, अब सूर्य और चंद्रमा की तो दो राशि होती नहीं, इसके बारे में क्या कहा जाए? सूर्य चंद्रमा की तो सिंपल एक ही राशि होती है, तो इसलिए दूसरे स्थान वाली बात तो यहाँ खत्म हो गई कि दूसरे स्थान में राशि हो उनकी। हाँ, किसी ग्रह के साथ ये हो सकते हैं, या हो सकता है किसी ग्रह के साथ भी ना हो। तब तब इन्होंने कहा है कि यदि वे किसी भी स्वामी के साथ युति करते हैं, किसी घर के स्वामी के साथ युति करते हैं, तो उसके अनुसार फल देते हैं, शुभ या अशुभ। अगर त्रिकोण के स्वामी के साथ है तो शुभ फल देंगे, त्रिजटाय भाव के स्वामी के साथ हैं तो अशुभ फल देंगे। ये बताया गया है। सूर्य और चंद्रमा अगर दूसरे या बारहवें भाव के स्वामी हैं, सूर्य या चंद्रमा बन सकते हैं आपकी कुंडली में, उसमें कोई बात नहीं। कर्क लगानी कुंडली में सूर्य आपका दूसरे भाव का स्वामी बनेगा। तो दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी यदि सूर्य या चंद्रमा हैं तो उनका रिजल्ट हम कैसे बोले? उनका रिजल्ट हम बोलेंगे कि वो किस ग्रह के साथ है। अगर वो शुभ ग्रह के साथ है, शुभ ग्रह का मतलब यहां पर यह है त्रिकोणाधिपति के साथ है या केंद्राधिपति के साथ है जो लगन के मित्र हों, तो हम कहेंगे रिजल्ट अच्छा होगा उसका, सूर्य का, वो शुभ रिजल्ट देगा सेकंड भाव के, धन संचय करने में हेल्प कराएगा। और यदि सूर्य किसी ऐसे भाव के स्वामी के साथ हो जो भाव अच्छा ना हो, छह आठ बारह भाव के स्वामी के साथ हो या त्रिसडाय भाव के स्वामी के साथ हो, तो उस केस में उसके रिजल्ट अच्छे नहीं रहेंगे। यही चीज इसके बारे में कही गई। अब लास्ट लाइन इसमें कहा गया है, यदि ये अकेले हों, किसी के साथ ही ना हो, तब क्या? तब उनकी शुभता अशुभता का निर्धारण उसी भाव की विशेषताओं के आधार पर होगा। वो कैसे होगा? सूर्य मान लिया दूसरे भाव का स्वामी है और वो चौथे भाव में जाके बैठ गया या पांचवें भाव में जाके बैठ गया, तब, और किसी ग्रह के साथ नहीं है, तब परिणाम कैसे होंगे? सूर्य दूसरे भाव का स्वामी है, दूसरे भाव में ही जाके बैठ गया, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, स्वयं राशि में बैठा तो अच्छे परिणाम देगा, अगर कोई ग्रह साथ में नहीं है उसके। लेकिन सूर्य पांचवें भाव में जाके बैठ गया, संतान भाव में जाके बैठ गया, या तीसरे भाव में जाके बैठ गया, पराक्रम भाव में, और कोई ग्रह साथ नहीं है, तब कैसे रिजल्ट देगा? तब सूर्य वहां पे, क्योंकि सूर्य एक सेपरेटिव ग्रह है, हो सकता है कि आपके भाई को, छोटे भाई को, भाई बहनों को कोई समस्या हो, इस तरह के चीज भी दे सकता है, पराक्रम दे सकता है आप। दूसरे भाव का स्वामी तीसरे भाव में आने से मतलब होता है कि वो आपको, आप पराक्रम से धन कमाएंगे, वो बात तो है, क्योंकि दूसरे भाव का स्वामी तीसरे भाव में आया तो तीसरे भाव का रिजल्ट देगा, आप पराक्रम से धन कमाएंगे, ये चीज तो है। लेकिन साथ ही साथ अपने छोटे भाई बहनों को उनके स्वास्थ्य में भी प्रॉब्लम दे सकता। तो सूर्य और चंद्रमा के लिए विशेषता आपको फलों का निर्धारण ऐसे करना है, अगर वो किसी ग्रह के साथ है, दूसरे भाव या बारहवें भाव के स्वामी होकर किसी ग्रह के साथ है, तो उस ग्रह के अनुसार, अगर वो ग्रह शुभ ग्रह है, शुभ भावों का स्वामी है तो शुभ फल, अशुभ भावों का स्वामी है तो अशुभ। और अगर वो दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी होकर किसी ग्रह के साथ नहीं है, तो जिस भाव में बैठे हैं उसी भाव की शुभता या अशुभता का निर्धारण जो होगा वो उस भाव की विशेषताओं पे होगा। अपने ही भाव में बैठे हैं तो अच्छा होगा, दूसरे के भाव में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हैं, शत्रु राशि में बैठे हैं, उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा सूर्य चंद्रमा के, क्योंकि सूर्य के लिए अगर आप देखते हैं तो सूर्य अपने आप में एक नैसर्गिक क्रूर ग्रह है, चंद्रमा नैसर्गिक शुभ ग्रह है, अगर पक्ष बली हो, सौम्य ग्रह आप उसको ले सकते। तो वो देखकर आपको बताने होंगे कि सूर्य द्वितीय भाव का स्वामी होके या सूर्य बारहवें भाव का स्वामी होके पांचवें भाव में बैठा है तो किस तरह के परिणाम देगा। तो ये हमने देख लिया, ये हमने पढ़ लिया कि अगर वो त्रिकोण के स्वामी के साथ हैं तो अच्छा फल देंगे, त्रिस्टाइल लॉर्ड के साथ हैं तो अच्छा फल नहीं देंगे। अब ये भी हो सकता है कि सेकंड या बारहवें भाव के स्वामी, एक प्रश्न ये भी आया, पहला प्रश्न ये आया कि कोई ग्रह साथ हो उसके अनुसार, ना हो तो उसकी दूसरी राशि जिस भाव में है उसके अनुसार। अब कहते हैं सात तो है लेकिन एक से ज्यादा ग्रह है, दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी के फलों का निर्धारण हमें करना है, और दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी जहां बैठे हैं वहां वो एक से अधिक ग्रहों के साथ है, तो किस ग्रह के हिसाब से फल देंगे? तो उनमें षडबल में जो सबसे मजबूत ग्रह होगा उसके गुणों को वो प्राप्त कर ले। षडबल भी मत लगाइए, सबसे मजबूत ग्रह लगा लीजिए। वैसे षडबल को देखेंगे आप तो उससे आइडिया आपको हो जाएगा, क्योंकि उस भाव में बैठा है, स्व राशि का ही कोई बैठा है तो वो बली हो जाता है, दसवें भाव में सूर्य मंगल बैठे हैं तो वो दिग्बली हो जाते हैं। तो उसके हिसाब से आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि षडबल में कौन सा ग्रह मजबूत है, तो उसके गुणों के अनुसार फिर वो रिजल्ट प्राप्त करेंगे, ये देखना होगा। तो तीनों कंडीशन आपको समझ में आ गई। एक ग्रह बैठा है तो, दो राशि नहीं है तो, एक ग्रह से अधिक बैठा है तो, कैसे परिणाम हम लोगों को देखने हैं। अब इसका एग्जाम्पल दिया है। सपोज कीजिए कि धन भाव का स्वामी आपका अशुभ भाव के स्वामी से जुड़ा हुआ है। धन भाव यानी द्वितीय भाव का स्वामी, इसका तो अपना कोई स्टेटस है नहीं, ये तो हमने जिक्र कर लिया। अब ये किसी अशुभ लॉर्ड के साथ है। अशुभ लॉर्ड मीन्स कि त्रिजटाय भाव के स्वामी के साथ है, जो तीसरा और ग्यारहवें भाव का स्वामी है, या छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी है, उसके साथ है जो शुभ नहीं है। तब क्या होगा? तो वो धन का संचय नहीं करेगा। और दूसरे भाव का स्वामी यदि त्रिकोण के स्वामी के साथ है या केंद्र के स्वामी के साथ है जो लगन का मित्र है, तो उसके खर्च जो है, धन उसका बहुत ही संचय होगा, बल्कि वे ईमानदार साधनों के माध्यम से होगा, ईमानदारी से धन कमाएगा। जैसे, और जो खर्चा भी उसका होगा, अगर बारहवें भाव का स्वामी शुभ ग्रह शुभ ग्रह के साथ है, शुभ ग्रह मीन्स, फिर मैं वही बालों को बोल रहा हूं, नैसर्गिक शुभ ग्रह ही नहीं, त्रिकोणपति या केंद्रपति जो लगन का मित्र हो, तो यदि शुभ ग्रह के साथ जुड़ा हुआ है व्यय भाव का स्वामी, क्योंकि व्यय भाव के स्वामी के अपना तो कोई फल है नहीं, हम दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी के बारे में ही तो पढ़ रहे हैं सारा, तो वो उनके साथ जुड़े हुए हैं। तो अगर शुभ ग्रह के साथ जुड़े हुए हैं, शुभ भावों के स्वामी के साथ जुड़े हुए हैं, तो सही उद्देश्य पर खर्चा होगा, और अगर अशुभ भाव के स्वामी के साथ जुड़ा हुआ है तो गलत उद्देश्य पर पैसा खर्च होगा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर हो सकते हैं, जेल जाना पड़ सकता है, जो भी बारहवें भाव से हम लोग चीजें देखते हैं। आठवें भाव के स्वामी के साथ तो हमेशा बुराई होना है, ये तो हम लोग जानते हैं। तो हमारी इस तरह से करने के बाद ये कुल मिला के दस कंडीशन आती है, टोटल मिला के दस कंडीशन बनती हैं जो आप लोगों को याद कर। अगर ये आपने याद कर लिया तो आप दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी के रिजल्ट में कभी चूक नहीं करेंगे। हमेशा कुंडली हम लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन हमेशा प्रॉब्लम हमें कहाँ होती है, जब दूसरे भाव के स्वामी या बारहवें भाव के स्वामी का रिजल्ट बताना होता है। हम सीधा देख लेते हैं दूसरे भाव का स्वामी जाके बारहवें भाव में, पांचवें भाव में बैठा है, छठे भाव में बैठा है, उसके ही अनुसार हम फल बोल देते हैं। अरे भाई, उसका तो कोई फल ही नहीं है, वो तो डिपेंड करता है किस ग्रह के साथ बैठा है। अगर नहीं बैठा तो उसकी राशि दूसरी वाली कहाँ है, उसके अनुसार फल देगा। अगर एक ग्रह से ज्यादा ग्रह के साथ बैठा है तो वो फल देगा जो सबसे बली ग्रह है उसके अनुसार। तो जल्दबाजी में हम दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी को भूल जाते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनको कि तटस्थ कहा जाता है, स्टेटस लेस कहा जाता है। अब तटस्थ कहा गया तो अब फल कैसे करेगा, तो उसके बारे में भी श्लोक के अंदर बताया गया। तो यही कहा है कि दूसरे भाव का स्वामी और बारहवें भाव का स्वामी, मैं आपको एक एक करके दिखाऊं तो ज्यादा आपको समझ में आएगा, उससे आपको समझ में आएगा। दूसरे भाव का स्वामी और बारहवें भाव का स्वामी, मतलब दोनों में से कोई एक त्रिकोण के स्वामी के साथ हो और वो त्रिकोण का स्वामी नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह भी हो। नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह आपको बताया मैंने, गुरु, शुक्र, चंद्र, बुध, ये नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं। और नैसर्गिक रूप से जो अशुभ ग्रह हैं वो कौन कौन से हैं? सूर्य है, मंगल है, शनि है, राहु है, केतु है, पाँच ग्रह हैं। तो देखिए दो चीज यहाँ पर है। वो कहता है कि दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी जिस ग्रह के साथ बैठा है वो त्रिकोण का स्वामी तो है, साथ ही साथ वो नेचुरल बेनिफिक भी है, वो नैसर्गिक रूप से भी शुभ है, तो तो बेहद शुभ रिजल्ट मिलेगा। और यदि दूसरे भाव का स्वामी, बारहवें भाव का स्वामी त्रिकोण लॉर्ड के साथ तो बैठा है, लेकिन मान लिया त्रिकोण के साथ बैठा है, वो मंगल के साथ बैठा है, तब तब रिजल्ट शुभ मिलेगा, बहुत शुभ नहीं मिलेगा, क्योंकि मंगल नैसर्गिक रूप से पाप ग्रह हो, बट रिजल्ट शुभ मिलेगा क्योंकि त्रिकोण का स्वामी, दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी त्रिसडाय लॉर्ड के साथ बैठा है, त्रिसडाय लॉर्ड तीसरे, छठे या ग्यारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है, और वो जो त्रिसडाय भाव का स्वामी है वो आपका नैसर्गिक रूप से भी पाप ग्रह है, मंगल है, शनि है, सूर्य है, तो बेहद अशुभ रिजल्ट मिलेगा फिर आपको। उस सेकंड भाव का, सेकंड लॉर्ड का या बारहवें लॉर्ड का जो भी साथ बैठा है उसका रिजल्ट आपको बिल्कुल अशुभ मिलेगा। और यदि सेकंड लॉर्ड का या बारहवें लॉर्ड का स्वामी, यदि सेकंड लॉर्ड या बारहवें लॉर्ड का स्वामी त्रिस्टाय लॉर्ड के साथ तो बैठा है, लेकिन वो नेचुरल रूप से नेचुरल रूप से शुभ ग्रह है, बृहस्पति है, गुरु है, बुध है, तो उसका रिजल्ट बहुत ज्यादा अशुभ नहीं होगा, अशुभ होगा। ऊपर तो बेहद अशुभ था कि भाई तीसरे छठे ग्यारहवें का मालिक हो और साथ में नैसर्गिक रूप से भी वो पाप ग्रह हो तो, तो बेहद अशुभ है। लेकिन तीसरे छठे ग्यारहवें का मालिक हो लेकिन नैसर्गिक रूप से पाप ग्रह ना हो तो अशुभ रिजल्ट मिलेगा, बहुत शुभ नहीं, बहुत अशुभ नहीं मिलेगा। दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी केंद्र के स्वामी के साथ बैठा है और वो शुभ ग्रह है, वो अच्छा रिजल्ट मिलेगा, शुभ रिजल्ट मिलेगा। केंद्र का स्वामी तो है लेकिन शुभ प्लेनेट है। दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी केंद्र के स्वामी के साथ बैठा है लेकिन वो मैलेफिक प्लेनेट है, तो अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। यूँ कहूँ तो इसको यूँ समझिए कि दूसरे भाव के स्वामी या बारहवें भाव के स्वामी केंद्र लॉर्ड के साथ बैठे और वो ऐसे केंद्र लॉर्ड के साथ हों जो लगन के मित्र हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ इन दो लाइन में यही बताया गया है कि दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी केंद्र लॉर्ड के साथ बैठा है, केंद्र के स्वामी के साथ बैठा है, ऐसा ग्रह जिसकी राशि केंद्र में है और वो नेचर नेचुरल रूप से भी शुभ ग्रह है, तो रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। दूसरे भाव का और बारहवें भाव का स्वामी यदि केंद्र के स्वामी के साथ बैठा है और वो नेचुरल रूप से शुभ ग्रह नहीं है, मंगल है, शनि है, सूर्य है, तो उस केस में आपको रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा, अशुभ रिजल्ट मिलेगा, इनऑस्पिशियस रिजल्ट मिलेगा। अब दूसरे भाव का या बारहवें भाव का स्वामी स्टेटस लॉर्ड लेस लॉर्ड के साथ बैठा, ये क्या हो? यहां तो अजीब आ गया। अब दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी के अलावा स्टेटस लॉर्ड और कौन है? तो स्टेटस लेड लॉर्ड मतलब यह है कि दूसरे भाव का स्वामी बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो या बारहवें भाव का स्वामी दूसरे भाव के स्वामी के साथ बैठा हो। तो दूसरे भाव का स्वामी यदि बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है और बारहवें भाव का स्वामी नेचुरल रूप से बेनिफिक प्लेनेट है तो एवरेज रिजल्ट मिलेगा, शुभ रिजल्ट मिलेगा। और यदि वो बारहवें भाव का स्वामी मैलेफिक प्लेनेट है, मंगल है, शनि है, तो आपको अशुभ रिजल्ट मिलेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव के स्वामी आठवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो, दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी आठवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो, चाहे वो सन हो, मून हो, लग्न हो, तो इन ऑस्पिशियस रिजल्ट मिलता है। ये गलती से ऑस्पिशियस हो गया है, अशुभ रिजल्ट मिलेगा। ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, यहाँ पर थोड़ा गलती से ये अशुभ हो गया है। मैं इसको लघु पाराशरी में एक बार चेक भी कर लेता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। हाँ, अशुभ रिजल्ट मिलेगा। तो दूसरे भाव स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी के रिजल्ट इस प्रकार हैं जो इसके अंदर बताए गए हैं। इसमें दूसरे भाव के स्वामी और बारहवें भाव के स्वामी के साथ यहां मैं थोड़ा सा करेक्शन करना चाहूंगा, क्षमा कीजिए। दो कंडीशन दी है। एक तो ये कि वो आठवें भाव के स्वामी के साथ तो बैठा है लेकिन सूर्य, चंद्रमा या लगन लॉर्ड के साथ बैठा है, तब उसको बुरा रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि वो लगन लॉर्ड तो अच्छा होता है, उसकी एक राशि साहचर्य के नियम से एक राशि उसके अच्छे भाव में है तो आठवें भाव का तो दोष नहीं लगेगा। इसी प्रकार सूर्य चंद्रमा को भी आठवें भाव का दोष नहीं लगता आठवें भाव के स्वामी होने का। आठवें भाव के स्वामी होकर वो जिस भी भाव में बैठते हैं उस भाव की हानि नहीं करते, तो वहां तो शुभ रिजल्ट मिलेगा। लेकिन यही दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी आठवें भाव के स्वामी के साथ हो और वो लगन का स्वामी ना हो, साथ में सूर्य और चंद्रमा ना हो, तब तो उसको बुरा रिजल्ट मिलना ही है। ये ध्यान रख लीजिए। तो कुल मिला के ये दस कंडीशन है जो आपको बताती हैं ये। अब लास्ट कंडीशन ये रहती है कि भाई एक शर्त ये भी हो सकती है कि दूसरे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी किसी ग्रह के साथ है ही नहीं। अगर किसी ग्रह के साथ है तो हमारे ये बारह परमुटेशन कॉम्बिनेशन, दस परमुटेशन कॉम्बिनेशन लग जाते हैं इसके अंदर। इन्हीं दस परमुटेशन कॉम्बिनेशन में से होगा जो कुछ होगा, इसके अलावा और कोई कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। लेकिन मान लिया कोई ग्रह ही नहीं है, तब क्या करें? तब इन्होंने कहा है, यानी वो किसी घर में अकेला स्थित है तो वो अपनी दूसरी राशि वाले घर के अनुसार शुभ अशुभ फल देगा। उसकी दूसरी राशि जिस घर में है, अगर पंचम घर में है तो शुभ फल मिलेगा, चौथे घर में है, केंद्र में है और उस लगन का मित्र है तो शुभ फल मिलेगा, छठे घर में है तो अशुभ फल मिलेगा। वो डिपेंड करता है, ये ध्यान रखना है। चलिए अब हम लोग इसमें एक चीज कर लेते हैं। इसमें एक इन्होंने चीज और बताई है कि ये जरूरी है मेंशन करना कि सेकंड हाउस और बारहवें भाव का स्वामी के जो दूसरा साइन है, दूसरी राशि है, अगर सेकंड बारह इवन हाउस है तो वो ऑड हाउस में पड़ेगी। तो ये तो खैर कोई ऐसी चीज में इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीज है मैंने आपको सारी बता दी कि दूसरे भाव के और बारहवें भाव के रिजल्ट, स्वामी के रिजल्ट कैसे मिलते हैं। अच्छा, ये सब इसमें हो ही गया। ये वही चीज है जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिखाई थी। आप किसी एक एग्जाम्पल को देख सकते हैं कि कैसे कैसे फर्क पड़ता है इस चीज का। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मेरे ख्याल से ये एग्जाम्पल दिखाने की इतनी आवश्यकता नहीं है। जो मैंने आपको समझाया और वो दस कंडीशन आपको बताई, उस दस कंडीशन को ही आप याद रखिए, आपको बहुत बहुत फायदा मिलेगा। उन दस कंडीशन को आपने सिर्फ याद रखना है, आपको उससे बहुत फायदा मिलेगा और आपका पूरा पूरा व्याख्या इसकी हो जाएगी। तो ये था हमारे टोटल मिला के रिजल्ट दूसरे भाव के स्वामी के और बारहवें भाव के स्वामी का। आशा करता हूं कि ये रिजल्ट आपको समझ में आया होगा अच्छी तरीके से। कोशिश मैंने की है कि व्याख्या इसकी अच्छे तरीके से कर सकूं। अगर अच्छा लगा हो तो काइंडली कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और इसके अलावा ज़रूरी सूचना है कि हम लोग एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग भी इच्छुक हैं अपना नामांकन दिए हुए नंबर पे करा सकते हैं। रेमेडीज की क्लास भी शुरू करने जा रहे हैं मई के आखिर में या जून के जून के महीने में हम लोग स्टार्ट कर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।